एकादश के सभी बच्चों का आज अर्थशास्त्र के इस वीडियो लेक्चर में हार्दिक स्वागत। आज हम पढ़ने वाले हैं विभाजन मूल्य चतुर्थक। देखिए, आप सभी लोग जानते हैं कि कोई भी समंक श्रेणी होती है तो उस समंक श्रेणी को दो से अधिक भागों में बांटने वाले मूल्य को ही कहा जाता है विभाजन मूल्य। आप ये भी कल के वीडियो लेक्चर में जान चुके हैं कि मध्यिका एक ऐसा ही विभाजन मूल्य है, ठीक है, जो कि किसी भी समंक श्रेणी को दो भागों में बांट देती है। लेकिन अगर मध्यिका को अगर मध्यिका को छोड़ दें, मध्यिका के आगे थोड़ा बढ़ें, श्रेणी को चार बराबर भागों में अगर बांटा जाता है तो प्रत्येक भाग की अंतिम इकाई चतुर्थक कहलाती है। अब प्रत्येक भाग की अंतिम इकाई से तात्पर्य क्या है, थोड़ा सा जानें। सपोज़ आप ये मान लें कि जैसे कि एक कोई सीरीज़ है, जैसे कि हम हाँ जैसे मान लेते हैं कि ये एक एक सीरीज़ है। तो इस सीरीज़ में इन्होंने कहा कि चार हिस्सों में बांटता है जो उसे कहा जाता है चतुर्थक। तो हमने जाना कि आधा हिस्सा तो यहाँ पर ये मीडियन होती थी पहले, ठीक है, और जैसे ही हम यहाँ पर आए तो आपने पाया कि ये दो हिस्से हो गए, ठीक है, एक हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा और चौथा हिस्सा, ये चार हिस्से हो गए। अब चतुर्थक होगा कहाँ? इन्होंने कहा कि चतुर्थक जो होगा वो प्रत्येक भाग की अंतिम इकाई। तो देखिए पहला भाग जो है वो ये है, यहाँ से यहाँ तक ये पहला भाग है, तो इसकी अंतिम इकाई कौन होगी? ये होगी यहाँ पर। और ये अगर यहाँ आधा है तो ये फिफ्टी परसेंट हो गया, तो ये शून्य से लेके पचास के बीच में ये अंतिम इकाई है पहले भाग की, तो ये कितना होगा? Twenty five percent. तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो चतुर्थक, प्रथम चतुर्थक है या क्यू वन जिसे हम कहते हैं क्वार्टाइल वन, क्यू से होता है क्वार्टाइल, क्वार्टाइल, ठीक है, क्वार्टर एक शब्द होता है जिसका मतलब एक चौथाई होता है, तो Q U A R T I L E quartile, इसको हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। वन का मतलब है पहला, तो ये पहला कहाँ पर स्थित होगा? ये किसी भी समंक श्रेणी में पच्चीस परसेंट पर स्थित होता है, क्योंकि पहले भाग की अंतिम इकाई क्या है? ज़ीरो से पच्चीस ही पहला भाग है और अंतिम इकाई पच्चीस है। दूसरा भाग जो है इसकी अंतिम इकाई पचास है, तीसरे भाग की अंतिम इकाई पच्चीस है और चौथे भाग की अंतिम इकाई सौ है। क्या ये बात क्लियर है? पचहत्तर है, सॉरी, तीसरे भाग की अंतिम इकाई पचहत्तर। तो थोड़ा सा ध्यान से सुने और समझें। यदि श्रेणी को चार बराबर भागों में बांटा जाता है तो प्रत्येक भाग की अंतिम इकाई चतुर्थक कहलाती है। चतुर्थक तीन होते हैं। एक होता है प्रथम चतुर्थक, इसे Q1 कहा जाता है, इसको निम्न चतुर्थक भी बोलते हैं। द्वितीय चतुर्थक Q2 है, वही मध्यिका कहलाता है। तृतीय चतुर्थक ये वाला है यहाँ पर पचहत्तर परसेंट पे, ठीक है, ये फिफ्टी परसेंट था यहाँ पे, और ये तृतीय चतुर्थक है Q3 से बोला जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यह जो Q3 है इसको तृतीय चतुर्थक भी कहते हैं, Q3 भी कहते हैं, अपर चतुर्थक भी कहते हैं। प्रथम चतुर्थक में समंक श्रेणी की 25 प्रतिशत पद होते हैं या इससे कम होते हैं, 75 प्रतिशत मद इससे अधिक होती हैं। अभी मैंने पीछे बना के बताया था ना कि जैसे ये है तो यहाँ अगर 50 परसेंट है और ये हो गया Q1, तो 25 परसेंट <clears throat> इससे छोटे हैं Q1 से इधर वाले, और 75 परसेंट बाद वाले इससे बड़े हैं, ठीक है। वही तो कहा इन्होंने कि प्रथम चतुर्थक में समंक श्रेणी के 25 प्रतिशत मद इससे कम होते हैं और 75 प्रतिशत मद इससे अधिक होते हैं। द्वितीय चतुर्थक की में श्रेणी की 50 प्रतिशत मद इससे कम और 50 प्रतिशत इससे अधिक होते हैं। ये वही है द्वितीय चतुर्थक जिसे आपने मध्यिका के रूप में जाना अभी तक। और तृतीय चतुर्थक में श्रेणी की 75 प्रतिशत मद इससे कम होती है, क्योंकि ये यहाँ पर होगा तो इधर के ये इससे कम है ना, पचहत्तर परसेंट हो गया ये लगभग, और बाकी का ये जो बचा ये केवल पच्चीस परसेंट है। तो Q3 जो है इससे पचहत्तर परसेंट छोटे होते हैं और पच्चीस परसेंट इधर वाले इससे बड़े होते हैं, ठीक। तो ये बात आपने ये तो जानी कॉन्सेप्ट की। अब हम थोड़ा सा ये भी जानेंगे कि Q1 और Q3 की गणना कैसे करते हैं। गणना मध्यिका के ही तरीके से की जाती है, थोड़ा से फार्मूले में अंतर है। मध्यिका में जहां आप n plus one upon two पढ़ते थे, वही यहाँ पे n plus one upon four है। मध्यिका में आपने कल जाना था कि मध्यिका व्यक्तिगत श्रेणी में जब निकालते हैं तो उसके दो फार्मूले होते हैं, ये देखते हुए कि पदों की संख्या यानी कि n जो है वो इवन नंबर है या ऑड नंबर है। लेकिन आप अगर चाहें तो वो तरीका छोड़ करके यहाँ पर Q1 और Q3 निकालने का एक नया तरीका है, चाहे श्रेणी व्यक्तिगत हो या बारंबारता बंटन हो, आप एक ही फार्मूला लगाते हैं। और फार्मूला होता है क्या, Q1 का फार्मूला होगा n plus one upon four और Q3 का फार्मूला होगा n plus one upon four का तीन गुना, यानी तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे n plus one upon four को, ठीक है। तो यहाँ इन्होंने ये बता दिया है कि व्यक्तिगत श्रेणी में पदों की संख्या के लिए आप स्मॉल एन का प्रयोग करेंगे, स्मॉल एन, और खंडित श्रेणी में पदों के योग के लिए आप के लिए यानी कि संचयी बारंबारता के लिए एन का प्रयोग कर लेते हैं, संचयी बारंबारता के लिए। ठीक है, चलो हम आगे बढ़ते हैं, इसे कैलकुलेट करते हैं। अगर सतत श्रेणी दी गई हो, सतत श्रेणी का मतलब होता है जहाँ पे वर्ग अंतराल दिए गए हों, जैसे ज़ीरो से दस, दस से बीस, इस तरह से, तो वहाँ पे <clears throat> आप अगर Q1 का वर्ग अंतराल फाइंड आउट करना चाहते हो कि किस वर्ग में Q1 है, तो आप size of n upon fourth item लगाएंगे। Q3 का निकालने के लिए size of three bracket start n upon fourth item, यानी कि एन अपॉन फोर का थ्री टाइम्स। Quartile को निकालने का फार्मूला जो वर्गांतर श्रेणी होंगी उनमें क्या होगा, उनमें होगा L one Q one is equal to L one plus n upon four minus C F. C F आप जानते हैं कि जो आप क्यू वन वर्ग निकालेंगे, ठीक है, क्यू वन क्लास जो आप निकालेंगे, इस क्यू वन क्लास के सामने जो फ्रीक्वेंसी होगी, जो भी फ्रीक्वेंसी होगी इसके सामने, इसके ठीक एक स्टेप ऊपर वाली सी एफ जो होती है वो यहाँ सी एफ के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। ये मध्यिका में आपने कल सीखा था, वही है यहाँ पे। तो Q three is equal to L one plus, ये क्यू थ्री में क्या होगा, L one plus three n upon four minus C F upon F. तो ये कॉन्सेप्ट था इसका। इसमें बहुत गहराई में नहीं जा करके आपने क्यू वन और क्यू थ्री जो है इसका कॉन्सेप्ट जाना है। एक और जो है श्रेणी को बांटने वाला मूल्य है जिसे दशमक कहा जाता है। दशमक को हम बोलते हैं अंग्रेज़ी में decile, D E C I L E, decile. इसीलिए इसको हम डी वन, डी टू ऐसे करके डी टेन तक जानते हैं। ठीक, दशमक दरअसल श्रेणी को, कोई एक श्रेणी है तो उसको दस बराबर भागों में बांट देता है। कितने? दस। ऐसे अभी मैंने जो खींचा ये बराबर हो सकता है ना लग रहे हो, लेकिन ये बराबर होने चाहिए। ठीक है, यहाँ पे ये डी वन होगा, डी टू होगा, डी थ्री होगा, डी फोर होगा, डी फाइव होगा, और इसी तरह से D six, D seven, D eight, D nine और डी टेन हो जाएगा। अब इसमें अगर आपको निकालने हो Deciles तो कैसे निकालेंगे, इसका फार्मूला आपने ये जाना ना कि जो मध्यिका होती है क्योंकि वो दो भागों में बांटती है किसी सीरीज़ को, तो वहाँ पर एन अपॉन टू का फार्मूला है। व्यक्तिगत और डिस्क्रीट सीरीज़ में n plus one upon two का फार्मूला है। क्योंकि Deciles जो है वो दस भागों में बांटता है तो n plus one upon ten का फार्मूला चलेगा। डी फोर निकालना हो तो four into n plus one upon ten, D nine निकालना हो तो nine into n plus one upon ten करना है। ठीक है, इसी तरह से सतत श्रेणियाँ जहाँ होंगी वहाँ एन प्लस वन ना करके एन अपॉन टेंथ आइटम निकालते हैं। एन अपॉन टेंथ आइटम निकालने के बाद फिर आप जो फार्मूला लगाएंगे उसमें भी बस केवल एक ही अंतर है मध्यिका में और Deciles में कि एल वन वहाँ भी था यहाँ भी है। वहाँ बस एन अपॉन टू होता था, यहाँ एन अपॉन टेन होगा, माइनस सी एफ होगा, एफ होगा, सब कुछ वही है। डी फोर अगर निकालना है तो फोर एन अपॉन टेन होगा, डी नाइन निकालना है तो N nine N upon ten होगा। मुझे लगता है कि ये बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट हम जानते हैं अभी, शतमक। शतमक जो होता है इसको परसेंटाइल भी बोला जाता है। क्या बोलते हैं? परसेंटाइल। एक किसी सीरीज़ को सौ बराबर भागों में बांटना, ये फिफ्टी है, इसको पचास जो है छोटे छोटे पचास भागों में बांटना, ये परसेंटाइल का काम है। यानी कि इधर के पचास और इधर पचास, कुल मिलाकर के ये इधर उधर नहीं, कुल मिलाकर के एक सीरीज़ को सौ बराबर भागों में बांट देना, यही परसेंटाइल का काम है, ठीक है। तो इस तरह से P one, P two, P three, P ninety nine इसमें होंगे। ओके, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और हम ये जानते हैं कि इसे हम कैसे निकालेंगे। तो इसका formula N plus one upon hundred होगा, क्योंकि ये हंड्रेड भागों में बांटता है किसी सीरीज़ को। पी फोर निकालना है तो four into N plus one upon hundred, P ninety nine निकालना है तो ninety nine into N plus one upon hundred, ये करना होगा। सतत श्रेणियों में एन अपॉन हंड्रेड चलेगा एन प्लस वन की जगह, और जब आप एन प्लस वन करके पी वन का वर्ग निकाल लेंगे, पी फोर का वर्ग निकाल लेंगे, तो फार्मूला भी वही है लगभग, बस खाली यहाँ एन अपॉन हंड्रेड है, ना कि एन अपॉन टेन या एन अपॉन फोर या N upon two. N upon two ध्यान रखिएगा, मध्यिका की अगर हम बात करें तो वहाँ पे एन अपॉन टू लगता है, ख़ासतौर से तब जब वर्ग अंतराल दिए गए हों। क्या दिए गए हों? वर्ग अंतराल दिए गए हों, ठीक है। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, मध्यिका में एन अपॉन टू लगाते हैं। चतुर्थक जो होता है, चतुर्थक उसमें एन अपॉन फोर रहता है, दशमक जो होता है उसमें एन अपॉन टेन रहता है, और शतमक जो होता है, शतमक यानी परसेंटाइल, उसमें एन अपॉन हंड्रेड रहता है। बस इतना कॉन्सेप्ट है। मुझे लगता है कि ये बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी। एक उदाहरण नंबर नौ है, यहाँ पे कहा गया है कि निम्नलिखित समंकों से दोनों चतुर्थक, छठवां दशमक तथा सत्तरवां शतमक निकालिए। देखिए ये मजदूरी है कुछ मजदूरों की जो यहाँ पर दी गई है, पचास, तीस, इक्कीस और इसी तरह से। <clears throat> तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये स्थैतिक माध्य हैं, तो इनको आपको किसी एक ऑर्डर में, चाहे असेंडिंग ऑर्डर में, आरोही क्रम में या डिसेंडिंग ऑर्डर यानी कि अवरोही क्रम में लिखना होता है। तो हमने सुविधा की दृष्टि से इसको सबसे पहले आरोही क्रम में लिखा जाएगा। तो ये केवल क्रम संख्या है, अगर आप ये ना लिखना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिखने का फ़ायदा ये होता है कि हमें ये पता चल जाता है कि कुल मज़दूर कितने हैं। वो अंत वाले से हमें पता चलता है कि दस मज़दूर हैं अंत के क्रम संख्या से, ठीक। और इनकी मजदूरी हमने लिख ली, लेकिन मजदूरी हम घट बढ़ते हुए क्रम में लिख रहे हैं, कम से ज़्यादा। तो हमने लिख लिया अठारह पहले आया, फिर इक्कीस, फिर पच्चीस, इसी तरह से बढ़ते हुए हम पचास तक पहुंच गए। अब इन्होंने कहा कि दोनों चतुर्थक निकालिए। तो आइए सबसे पहले हम प्रथम या निम्न चतुर्थक निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए कैसे निकलेगा ये। सबसे पहले आप लिखते हैं Q1। तो Q1 में क्या लगता है, साइज़ ऑफ। साइज़ ऑफ का मतलब मूल्य जो उसके सामने लिखा होगा वो हम यहाँ लिखेंगे। Size of n plus one upon fourth item. तो n कितना निकला था, n था दस, तो आपने लिखा दस, n की जगह प्लस वन अपॉन फोर, तो ये ग्यारह बटे चार हो जाएगा, जिसका मतलब होगा two point seven five, two point seven fifth item. अब इसका मतलब क्या हो गया, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। दूसरे नंबर पे क्या लिखा हुआ है, क्योंकि टू यहाँ होल नंबर है, है ना, तो इसका मतलब हो गया कि value of second item plus zero point seven five bracket start third item minus second item, ये फार्मूला लगेगा। टू पॉइंट सेवन फाइव आइटम का मतलब होगा कि वैल्यू ऑफ सेकेंड आइटम हम ले लेंगे, तो सेकेंड आइटम की वैल्यू कितनी है, इक्कीस है, तो हमने यहाँ इक्कीस लिख लिया। फिर हमने लिख लिया ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, ब्रैकेट लगाया, ब्रैकेट लगाने के बाद थर्ड आइटम कितना है पच्चीस और सेकेंड आइटम कितना है इक्कीस, दोनों को घटाना होता है, तो पच्चीस माइनस इक्कीस किया और उसका seventy five point zero point seven five निकल जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंटू इक्कीस, पच्चीस माइनस इक्कीस यानी कि चार, तो ये कितना हो गया, अगर ध्यान से देखें जब आप चार का ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव निकालेंगे तो ये वन आ जाएगा, सॉरी ये थ्री आ जाएगा। और जब आप इसमें ऐड करेंगे, आप इसे मल्टीप्लाई करके देख लो कितना आएगा, चार पंचे बीस, हम ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव को चार से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो चार पंचे बीस हासिल है दो, चार सत्ते अट्ठाईस, दो तीस हासिल है तीन, तो ये कितना हो गया, तीन हो गया ना। अब इस तीन को इक्कीस में जोड़ लीजिए तो चौबीस आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? तो मुझे ये लगता है कि आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी।
तो मुझे लग रहा है बच्चों आप लोगों को ये क्यू वन समझ में आ गया होगा। आइए अब जानते हैं कि क्यू थ्री कैसे निकालते हैं। बिल्कुल यही पैटर्न रहेगा, size of three n plus one upon fourth item. तो जब हमने ये किया तो हमने पाया कि आ, ये कितना आ रहा था, ये पहले जो आ रहा था उसको तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, टू पॉइंट सेवन फाइव आ रहा था, इसकी वैल्यू कितनी थी टू पॉइंट सेवन फाइव, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। तो एट्थ आइटम कौन सा है, अगर हम ऊपर जाएं और देखें एट्थ आइटम कौन सा है, एट्थ आइटम जो है वो है थर्टी फाइव, ठीक है ना, कितना है थर्टी फाइव। तो अभी हमें क्या करना है, थर्टी फाइव और जो सेवेंथ आइटम है वो थर्टी टू है। तो देखिए हमने क्या करा, यहाँ पे हमने लिख लिया एट्थ आइटम यानी कि थर्टी फाइव, फिर zero point two five ninth item और एट्थ आइटम। तो नाइन्थ आइटम जो है वो फोर्टी है और एट्थ आइटम तो थर्टी फाइव था ही। इसको मल्टीप्लाई करना होगा इससे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से, तो कर दिया ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई, तो अल्टीमेटली कितना आ जाएगा ये पैंतीस प्लस वन पॉइंट टू फाइव, तो ये क्यू थ्री की वैल्यू हो गई छत्तीस पॉइंट दो पाँच। अगर छेवां दशमक निकालना है तो पैटर्न वही है, n plus one upon tenth और सिक्स, ठीक। तो हमने क्या करा कि जब ten n ten plus one upon ten किया था तो ये जो वैल्यू आई ये कितनी आई, ये बेसिकली आपका ग्यारह बटे दस है यानी वन पॉइंट वन है, छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः पॉइंट छः आ जाएगा। छठा आइटम कितना है तीस और पॉइंट ज़ीरो पॉइंट सिक्स है, इसमें seventh item minus sixth item करेंगे तो सेवेंथ आइटम कितना था थर्टी टू और सिक्स आइटम कितना है थर्टी। आप देख लीजिए किताब में। तो अल्टीमेटली ये कितना आ जाएगा इकतीस दशमलव दो। सत्तरवां अगर शतमक निकालना है तो क्या करेंगे, देखिए size of seventy n plus one upon hundred, तो जब ये हम करेंगे तो ग्यारह बटे सौ होगा, इसको सत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन पॉइंट सात ज़ीरो आ जाएगा। सेवेंथ आइटम थर्टी टू था, अब आप क्या करेंगे eighth item minus thirty seventh item और पॉइंट सेवन से उसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो चौंतीस दशमलव एक आ जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब उदाहरण नंबर बीस जो है इसमें कहा गया है अपुर अपर चतुर्थक यानी क्यू थ्री निकालिए, आठवां दशमक निकालिए और नौवां शतमक निकालिए। ये तब है जब यहाँ पे प्राप्तांक ही नहीं है, विद्यार्थियों की संख्या यानी कि फ्रीक्वेंसीज भी दी गई है, ठीक। तो जब ये फ्रीक्वेंसी दी गई होती है तो आपको मध्यिका की ही तरह यहाँ पे भी संचयी आवृत्ति निकालनी होती है। तीन प्लस दस तेरह, और तेरह प्लस सत्ताईस चालीस, चालीस प्लस बीस साठ, बीस तीस नब्बे, नब्बे चालीस एक सौ तीस, एक सौ पचास, एक सौ अठहत्तर, एक सौ नब्बे और एक सौ निन्यानवे।
अब आपको Q3 निकालने के लिए three n plus one upon fourth करना होता है। एन यहाँ वन नाइन्टी नाइन है, प्लस वन अपॉन फोर किया तो आपको पता है कि ये कितना आ जाएगा, पच्चीस यहाँ सॉरी ये आ जाएगा आपका दो सौ बटे चार। तो दो सौ बटे चार का मतलब होता है पचास गुणे तीन करेंगे तो एक सौ पचास आ जाएगा। वन फिफ्टीथ आइटम यहाँ पर कहाँ होगा, अगर हमें निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे। देखिए हम क्या करते हैं, वन फिफ्टीथ आइटम हम संचयी आवृत्ति में ढूंढना शुरू करते हैं। तो ये हमें कहाँ मिलता है, ये हमें मिलता है यहाँ पे, सॉरी ये हमें यहाँ मिलता है और इसके ठीक सामने वैल्यू जो है वो है सत्तर। तो यह लिखा है कि यह पद संचयी आवृत्ति 150 में निहित है और इसका मूल्य कितना है, सत्तर है। तो Q3 कितना हो गया, सेवेंटी। ऐसे ही आठवां दशमक निकालना है। आठवां दशमक निकालेंगे जब, तब हम क्या करेंगे, आइए बात करते हैं। देखिए आठवां दशमक निकालने के लिए आप लिखेंगे size of eight n plus one upon ten, ठीक है। तो one ninety nine plus one upon ten, it means ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा बीस। बीस को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ साठ आएगा। चलिए ऊपर देखिए संचयी बारंबारता में एक सौ साठ कहाँ होगा, एक सौ अठहत्तर में। तो इसके ठीक सामने जो है वो क्या है, अस्सी, ठीक है। तो हमारा डी एट कितना हो गया, अस्सी। ऐसे ही नाइन्टी शतमक निकाला गया है, ठीक है। नाइनटीन शतमक भी आप देख सकते हैं और मुझे लगता है समझ सकते हैं। P ninety is equal to size of ninety n plus one upon hundred. तो इसे जब आप करेंगे तो दो सौ बटे सौ यानी कि दो और दो गुणे नाइन्टी करने पर एक सौ अस्सी आएगा। एक सौ अस्सी जो है वो कहाँ पर है, वो एक सौ नब्बे में निहित है। तो आपका ये नाइन्टी आपका अभीष्ट मूल्य हो जाएगा, नब्बेवां शतमक हो जाएगा। इकत इकत जो इक्कीसवां उदाहरण है ये दरअसल वर्ग अंतराल दिए गए हैं यहाँ पे, और वर्ग अंतराल और बारंबारताएं जब दी गई होती हैं तो आपको सबसे पहले तो क्यू वन क्लास निकालना पड़ता है, फिर आप उसमें फार्मूला लगाते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आपने वर्ग लिख लिए, इसे हॉरिजॉन्टली ना लिख करके आप इसे वर्टिकली लिखें तो ज़्यादा बेटर है। वैसे कर हॉरिजॉन्टली भी सकते हैं जैसे यहाँ लिखा हुआ है। वर्टिकली का मतलब है कि आप यहाँ पे जो क्लासेस दिए गए हैं ये आप बीस से तीस, तीस से चालीस ऐसे लिखें खड़े खड़े, और इसी के आगे फ्रिक्वेंसीज लिखें बारह, अट्ठाईस, सत्ताईस इस तरह से, और फिर इनको सी एफ यहाँ लिखें और जोड़ें आगे ऐसे। बात जो मैं कह रहा हूँ शायद आप समझ रहे होंगे। तो वैसे ही लिखा जाता है, लेकिन ऐसे भी लिखने में कोई बुराई नहीं, लिख सकते हैं जैसे इन्होंने किया हुआ है। अभी मैं बात कर रहा था कि हम सबसे पहले क्यू वन निकालने के लिए एन अपॉन फोर्थ साइज़ करेंगे तो एट्टी आपकी सी एफ है, तो एट्टी अपॉन फोर करेंगे तो ट्वेंटीथ आइटम कहाँ पर है, वो है फोर्टी में। तो बीसवां पद जो है वो चालीसवीं संचय आवृत्ति में स्थित है, तो इसका जो आवृत्ति है वो क्या होगा, आवृत्ति वर्ग, सॉरी इसका जो वर्ग अंतराल होगा वो होगा तीस से चालीस, और इसकी जो आवृत्ति होगी वो होगी अट्ठाईस, और जो सी एफ होगी वो कितनी होगी, वो होगी बारह। ठीक, तो आइए हम यहाँ पे वैल्यूज़ पुटअप कर देते हैं। हमने सबसे पहले जो फार्मूला लिया उसमें क्या किया, एल वन किया, ठीक है, एल वन, फिर आपका जो क्यू वन का जो साइज़ था वो कितना था, एट्टी अपॉन फोर, तो वही लिख लिया है eighty upon four minus twelve C F किया, ट्वेल्व सी एफ है मैंने बताया था पहले ही, और एफ कितना था, ट्वेंटी एट था, तो ट्वेंटी एट से डिवाइड किया और यहाँ पे हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई किया। टेन से क्यों मल्टीप्लाई किया, टेन से इसलिए मल्टीप्लाई किया क्योंकि जो क्लास है यहाँ पे वो तीस से चालीस है, तीस से चालीस में दस का अंतर है, तो इसीलिए दस से मल्टीप्लाई करा है। होप you understand. अब इसके बाद में इसे सॉल्व करना है, आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका आंसर जो आएगा वो बत्तीस दशमलव आठ छः आ जाएगा। क्यू थ्री निकालने के लिए आपको क्या करना है, size of three N upon four यानी कि सिक्सटीथ आइटम। तो सिक्सटीथ आइटम यहाँ पे कहाँ है, अगर आप ध्यान से देखें सिक्सटीथ आइटम सिक्सटी सेवन यानी कि चालीस से पचास आपका हो गया क्लास, एल वन चालीस, ठीक है, एल वन कितना चालीस और एल टू कितना पचास है ना। दूसरा एफ कितना होगा, एफ हो जाएगा यहाँ पे कितना सत्ताईस और सी एफ कितना हो जाएगा चालीस। ठीक, अब ये वैल्यूज़ देखिए यहीं पे यहाँ पे रखी गई हैं। हम वैल्यूज़ कैसे निकालेंगे, इस तरह से देखिए Q three is equal to L one plus three N upon four minus C F upon F, ये फार्मूला होता है, इंटू आई करते हैं तो चालीस किया प्लस तीन अस्सी बटे चालीस माइनस चालीस बटे सत्ताईस गुणे दस किया और इस तरह से सॉल्व करते हुए आपका ये आ गया। डी एट भी इसी पैटर्न पर निकालेंगे। मुझे लगता है कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ चुका होगा। बहुलक क्या है इसे कल जानेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो एंड तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।